नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel school chale में। और जैसा कि आप देख रहे हैं, आज हम NCERT geography class six के चैप्टर फोर्थ को पढ़ेंगे, जिसका नाम है मानचित्र। मानचित्र के बारे में आप सभी जानते ही होंगे, जब हम किसी स्थान का जब नक्शा बनाते हैं, किसी देश का नक्शा बनाते हैं, या फिर आप कह सकते हैं अपने घर का ही नक्शा बनाते हैं, तो उसे ही मानचित्र कहा जाता है। और यह विभिन्न प्रकार के भी होते हैं। और यह हमारे स्कूल से लेके कोई जॉब वगैरह या फिर किसी भी चीज़ का खाका तैयार करने में यह काफ़ी मदद करता है। तो चलिए अब हम इसे ही विस्तार से पढ़ेंगे। तो हमने पिछले अध्याय में ग्लोब के महत्व के बारे में पढ़ा कि ग्लोब में अध्ययन की कुछ सीमाएँ भी होती है। तो जब हम पूरी पृथ्वी का अध्ययन करना चाहते हैं तब ग्लोब हमारे लिए काफ़ी उपयोगी साबित होता है, क्योंकि मानचित्र में आप कर सकते हैं कि एक ही स्थान या फिर एक ही हिस्से को बताया जाता है और ग्लोब में आप संपूर्ण पृथ्वी को देख सकते हैं, समझ सकते हैं। लेकिन जब हम पृथ्वी के केवल एक भाग, जैसे कि अपने देश या फिर राज्य, जिला या शहर, गांव, इनके बारे में अध्ययन करना चाहते हैं तो यह हमारे लिए उतना उपयोगी साबित नहीं होता है जितना कि आप कर सकते हैं कि मानचित्र होता है। तो ऐसी स्थिति में हम मानचित्र का उपयोग करते हैं। मानचित्र पृथ्वी की सतह या इसके एक भाग का पैमाने के अध्ययन से चपटी सतह का खींचा गया चित्र है। और लेकिन एक गोलाकार सतह को पूरी तरह से चपटा करना तो असंभव ही होता है, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि जो ग्लोब है वह पृथ्वी का ही रूप होता है, मॉडल होता है। तो उस पे आप कह सकते हैं कि वह गोल होता है। तो और जब हम मानचित्र को कागज़ पे बनाते हैं तो उस गोल भाग को चपटे सतह पर बनाना एक बहुत ही कठिन कार्य भी होता है, असंभव भी होता है। और मानचित्र हमारी विभिन्न ज़रूरतों के लिए आवश्यक है। कुछ मानचित्र एक छोटे क्षेत्र को, कुछ तथ्यों को दर्शाता है। दूसरे मानचित्र में एक बड़ी किताब की तरह तथ्य हो सकते हैं। और जब बहुत से मानचित्र को एक साथ रख दिया जाता है तब एक एटलस बन जाता है। मतलब आप कह सकते हैं कि एटलस में आप बहुत सारी जानकारी, बहुत सारे देश भी रख सकते हैं, बहुत सारे राज्य भी आप उसमें जानकारी ले सकते हैं। तो एटलस जो होता है वह विभिन्न प्रकार के और अलग-अलग पैमानों से खींची गई, मापी गई होती है। तो मानचित्र से एक ग्लोब की अपेक्षा हमें ज़्यादा जानकारी प्राप्त होती है, क्योंकि आप कह सकते हैं कि मानचित्र में बहुत ही बारीक से, बहुत ही एक जब हम एक स्थान के बारे में विशेष जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो मानचित्र में आप कह सकते हैं कि बहुत ही बारीक से हर चीज़ को, हर क्षेत्र को दर्शाया जाता है। तो इस तरह से ग्लोब की अपेक्षा मानचित्र हमें ज़्यादा जानकारी देता है और मानचित्र विभिन्न प्रकार के भी होते हैं। अब देखिए इसमें से कुछ के बारे में अब हम नीचे पढ़ेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक दो नंबर करके आपको समझाया है कि मानचित्र कितने प्रकार के हो सकते हैं। तो जो हमारा सबसे पहला मानचित्र है वो है भौतिक मानचित्र। तो चलिए अब हम इसके बारे में विस्तार से पढ़ लें। तो जब पृथ्वी की प्राकृतिक आकृतियाँ जैसे कि पर्वत, पठार, मैदान, नदियाँ, महासागर इत्यादि को दर्शाने वाले मानचित्र को ही हम भौतिक मानचित्र कहते हैं। और यह जो मानचित्र है वह भौतिक या फिर उच्चावच, इसके दो नाम है, भौतिक या फिर उच्चावच, दोनों ही इसे कहते हैं। तो वो हमारा भौतिक मानचित्र आ गया। अब हमारा जो नेक्स्ट है वो है राजनीतिक मानचित्र। तो राजनीतिक मानचित्र में राज्य, नगर, शहर, गांव और विश्व के विभिन्न देशों एवं राज्यों तथा उनकी सीमाओं को दर्शाया जाता है। तो इस तरह से दर्शाने वाले ही मानचित्र को हम राजनीतिक मानचित्र कहते हैं। तो इस तरह से आप देखें कि यहाँ पर मैंने दो मानचित्रों को विस्तार से समझाया, भौतिक मानचित्र और राजनीतिक मानचित्र। भौतिक में आप कह सकते हैं कि पर्वत, पठार, मैदान, नदियाँ ये सभी आएंगे। और राजनीतिक में आप कह सकते हैं कि राज्य, नगर, शहर, गांव ये सभी हमारे राजनीतिक मानचित्र के हिस्से हैं। अब देखिए जो हमारा नेक्स्ट है, जो हमारा तीसरा मानचित्र है, उसे हम थीमेटिक मानचित्र कहेंगे। तो इसमें कुछ मानचित्र विशेष जानकारियाँ प्रदान करते हैं, जैसे सड़क का मानचित्र, वर्षा का मानचित्र, वन तथा उद्योगों आदि के वितरण दर्शाने वाले मानचित्र। तो आप कह सकते हैं कि किस थीम पे वो मानचित्र है। थीम आप समझ सकते हैं, जैसे कि वर्षा का हुआ या फिर वन का, उद्योग का या फिर सड़क का जो हमारा थीम रहेगा उसे ही थीमेटिक मानचित्र कहते हैं। तो इस प्रकार के जो मानचित्र हैं वो थीमेटिक मानचित्र इन्हें कहा जाएगा। और इन मानचित्रों में दी गई सूचना के आधार पर उनका उचित नामकरण भी दिया गया है। जैसे मानचित्र के तीन घटक है। देखिए मानचित्र से जब आपसे पूछा जाएगा, तो अभी तो हमने इनके प्रकार के बारे में पढ़ा, अब आपसे जब पूछा जाएगा कि मानचित्र के घटक को बताइए तो आप कहेंगे दूरी, दिशा और प्रतीक, ये मानचित्र के तीन घटक है। तो चलिए अब हम दूरी के बारे में विस्तार से जान लें। तो मानचित्र एक आरेखन होता है और जो कि पूरे विश्व या फिर उसके एक भाग को छोटा कर कागज़ के एक पन्ने पर दर्शाया जाता है। या फिर हम यह कर सकते हैं कि मानचित्र जो है वह छोटे पैमाने पर खींचा जाता है, लेकिन इसे इतनी सावधानी से छोटा किया जाता है ताकि स्थानों की जो बीच की दूरी रहे वो वास्तविक रहे। और यह तभी संभव हो सकता है कि जब कागज़ पर एक छोटी दूरी या फिर स्थल की जो बड़ी दूरी को व्यक्त करती हो। इसलिए इस उद्देश्य के लिए एक पैमाना चुना जाता है और जो पैमाना है वह पैमाना स्थल पर वास्तविक दूरी तथा मानचित्र पर दिखाई गई दूरी के बीच का अनुपात होता है। तो देखिए, उदाहरण के लिए आप कर सकते हैं कि आपके विद्यालय एवं आपके घर के जो बीच की दूरी है, मान लीजिए कि वो दस किलोमीटर है और इसे मानचित्र पर दो सेंटीमीटर की दूरी से व्यक्त किया गया है। तो इसका अभिप्राय यह है कि मानचित्र का जो एक सेंटीमीटर का जो स्थल है वह एक किलोमीटर के बराबर होगा। तो ऐसा इसे पहले ही आप लिख सकते हैं। और आपके जो रेखा चित्र का जो पैमाना होगा वह एक सेंटीमीटर बराबर पाँच किलोमीटर होगा। तो इस प्रकार पैमाना किसी भी मानचित्र के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। और अगर आपको पैमाने की जानकारी है तो आप मानचित्र पर दिए गए किसी भी किसी भी दो स्थानों के बीच की दूरी का आप पता लगा सकते हैं। तो जब बड़े क्षेत्र वाले भाग जैसे कि महाद्वीप या फिर देश को कागज़ पर दिखाना होता है तो तब हम लोग क्या करते हैं कि छोटे पैमाने का उपयोग करते हैं, क्योंकि आप उतना बड़ा कागज़ तो लेकर आप पैमाना नहीं बना सकते हैं। तो उसके लिए पैमाने के लिए आप क्या करेंगे कि छोटे पैमाने का उपयोग करेंगे। उदाहरण के लिए मानचित्र पर पाँच सेंटीमीटर स्थल के 500 किलोमीटर, जैसे कि आप मैंने अभी पाँच किलोमीटर के बारे में पढ़ा, अभी बताया, लेकिन जब आपको 500 किलोमीटर को बताना होगा तो आप पाँच सेंटीमीटर मानचित्र पर इसे बता सकते हैं कि 500 किलोमीटर इक्वल टू फाइव सेंटीमीटर। तो इनको छोटे पैमाने वाला मानचित्र हम कहेंगे। अब देखिए यहाँ पर एक बालिका है जो कुछ बता रही है और ये जो है वो नक्शा ही बता रही है अपने घर का, कुआँ का। तो हम इसे इस चित्र को नीचे देखेंगे। तो ये जो बालिका है वो बहुत बता रही है कि आप चित्र को फोर पॉइंट वन को देखिए, वहाँ एक पैमाना बना है और इसका उपयोग स्थानों के बीच की दूरी मापने में किया जा सकता है। उदाहरण के लिए एक कुआँ है, वृक्ष के बीच की जो दूरी है कुआँ और वृक्ष के जो बीच की दूरी है वो पाँच सेंटीमीटर है और इसका मतलब यह है कि जो वास्तविक दूरी है वह पचास मीटर है, लेकिन इस मतलब पैमाने के लिए इसे पाँच सेंटीमीटर को आ, पचास मीटर को पाँच सेंटीमीटर बताया गया है। तो अब एक पोस्ट ऑफिस भी है और करीम का घर है, करीम के घर को ई से बताया गया है, इंडिकेट किया गया है। तो जो इनके बीच की जो दूरी है वो बारह सेंटीमीटर है। इसका मतलब एक स्थल पर यह दूरी 120 मीटर है। लेकिन आप एक यहाँ पे बताया जा रहा है कि आप एक चिड़िया एक पंछी की तरह उड़ के तो नहीं जाएंगे, तो आपको सीधे सीधे जाना होगा, रोड से ही जाना होगा। तो ई से ए पर आप नहीं जा सकते हैं, तो आपको सड़क पर चलना होगा। तो अब हम लोग पैदल तय की जाने वाली दूरी जो है हमारी ई से सी, इसके बाद तो इसके बाद सी से एम, फिर एम से बी, फिर बी से ए को मापते हम चलते जाएंगे और सभी जो दूरी है उसको जोड़ दें। तो करीम के घर से पोस्ट ऑफिस की जो दूरी है वो हमारी मिल जाएगी। तो इस तरह से ये जो नक्शे के बारे में बात हो रही है हम उसे आगे देखेंगे। तो अब देखिए यहाँ पर है कि जब बड़े क्षेत्र वाले भाग जैसे कि महाद्वीप हुआ, महाद्वीप या फिर देश को कागज़ पर दिखाना होता है तो तब हम लोग छोटे पैमाने का उपयोग करते हैं। उदाहरण के लिए मानचित्र पर पाँच सेंटीमीटर स्थल स्थल के पाँच किलोमीटर को दर्शाना है और इसको छोटे पैमाने का मानचित्र कहते हैं। तो जब एक छोटे क्षेत्रफल वाले भाग जैसे कि आप गांव या फिर शहर को कागज़ पर दिखाना होता है तब हम बड़े पैमाने का उपयोग करते हैं। और जैसे कि स्थल पर 500 मीटर की दूरी है, इस दूरी को मानचित्र पर 5 सेंटीमीटर से दर्शाया जाता है। और इस प्रकार से मानचित्र को बड़े पैमाने वाले मानचित्र कहते हैं। मतलब आप पैमाने के अधिक आधार पर भी मानचित्र को दो भागों में यहाँ पर बांटा गया है, छोटे पैमाने वाला मानचित्र और बड़े पैमाने वाला मानचित्र। तो जो बड़े पैमाने वाले मानचित्र है वह छोटे पैमाने वाले मानचित्र की अपेक्षा अधिक जानकारी प्रदान करता है। अब देखिए हमने अभी जिस जो छोटी बालिका है उसने जिस नक्शे की बात किया वो यहीं पर है। आप देख सकते हैं कि सामुदायिक केंद्र है, जो हमारा रास्ता है वो है A B M C D E ऐसे करते हुए यहाँ पर विकास का भी घर है, शीला का घर, करीम का घर, उद्यान है, विद्यालय है, कुआं है, पेड़ पौधे हैं, लेकिन सब इसे हमारा जो रास्ता बना हुआ है और हम चिड़िया के भांति उड़कर तो नहीं जा सकते हैं, रास्ते पर ही चल के जाएंगे, इसी को यहाँ पर बताया जा रहा है। तो इस तरह से जो हमारा अध्याय फोर है मानचित्र, आज उसका या आ, मैंने फर्स्ट वीडियो फर्स्ट पार्ट को पढ़ाया है। नेक्स्ट पार्ट हम नेक्स्ट वीडियो में लेकर आएंगे। तब तक आप देखते रहें हमारे यूट्यूब चैनल स्कूल चले। धन्यवाद।